नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं khabar Kisan Ki यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका दोस्त संकेत शर्मा। दोस्तों, आज इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य आपको बताना है कि काली हल्दी की खेती कैसे की जाती है, काली हल्दी के क्या फायदे हैं, कैसे आप इसको अपने खेतों में उगाकर अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। और अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब करें, क्योंकि यूट्यूब की तरफ से हमारे पास नोटिफिकेशन आई है कि अंकित जी आपकी वीडियोस लोग ज़्यादा देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब कम कर रहे हैं। तो इस वीडियो को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और अब आपको बताते हैं कि काली हल्दी के क्या फायदे होते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता ही है कि वैश्विक महामारी जो कोरोना है उसके चलते लोगों की जो प्रतिरोधक क्षमता है वो काफ़ी कम हुई। तो लोगों ने बीते एक दो साल के अंदर औषधि जो हमारे ये पेड़ पौधे होते हैं इनका इस्तेमाल करना शुरू किया। तो काली हल्दी भी उनमें से एक है। पीली हल्दी जो होती है उसको तो हम अपने भोजन में बनाते समय उसका उपयोग करते हैं, दूध में उसको घोल कर पीते हैं या उसका आप कह लीजिए काढ़ा बनाकर पीते हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं काली हल्दी की तो ये थोड़ी अलग होती है और इसके औषधीय गुण काफ़ी अच्छे हैं। अब जैसे कि आप ये देखेंगे कि हम इस समय खड़े हैं काली हल्दी के खेत में। काली हल्दी के पत्ते की अगर हम बात करें तो इसमें एक लकीर होती है दो, जो आपको डिफरेंस बता देती है कि कैसे काली हल्दी में और पीली हल्दी के जो पौधे उसमें आपको अंतर पता कर सकें आप। और जैसे कि आप ये देखेंगे मेरे बराबर में इस समय ये पीली हल्दी के खेत हैं जो कि the Weaver organic farm Noida में है। अब बात करते हैं कि ये अलग कैसे होती है। तो आप ये देखिए कि अभी हमने ये खोदी है हल्दी, इसके अंदर जब ये निकाली जाती है तो ये ऐसा नीली नीली तौर पे आती है, ब्लूइश इसका रंग होता है। और जब हम पीली हल्दी की बात करते हैं, जो हम इसको तोड़ के देखते हैं तो उसमें ये जो अंदर की जो रंग आता है या बाहर से रंग आता है वो पीला आता है। तो जैसे कि आपने पता चली गया काली हल्दी, इसीलिए हम इसको काली हल्दी कहते हैं। अब बात करते हैं इसकी औषधीय गुण की। औषधीय गुण हल्दी में इतने सारे हैं कि ये कैंसर को मारने का काम करता है, जो हमारे शरीर में कैंसर के सेल्स डेवलप होते हैं उसको मारने के लिए काम करती है, आपकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है। प्लस अगर आपको कोई एलर्जी है तो उसमें अगर आप इसका सेवन करते हैं तो उसके काम में आती है। अगर आपको सांस से संबंधित कोई दिक्कत है तो उसका अगर इसका आप सेवन करेंगे तो आपको समय के अनुसार वो समस्या भी आपकी दूर हो जाएगी। महिलाओं में कुछ समस्याएं होती हैं मेंस्ट्रुएशन साइकिल को लेकर, काली हल्दी के प्रयोग से वो भी दूर हो जाती हैं। अब बात करते हैं कि देश के किसान भाई इससे मुनाफा कैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि अभी क्या है, मार्केट में इसकी डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है, क्योंकि अभी देश के किसान इसको पूरी तरीके से नहीं उगा रहे हैं। अगर बात करें कि ये कहाँ कहाँ हो रही है तो नॉर्थ ईस्ट की तरफ, आसाम में, मेघालय में, मणिपुर की साइड में काली हल्दी ज़्यादा की जाती है। लेकिन अब मुख्य धारा से जुड़े जुड़े हुए किसान हैं उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, बिहार, तो यहाँ पर ये फसल अभी कम करी जा रही है, इसलिए जो इसकी कॉस्ट है वो भी अभी ग्लोबली तय नहीं कर पाए हैं लोग। अगर बात करें ऑनलाइन की तो चार सौ से लेके दो हज़ार रुपये किलो, तीन हज़ार रुपये किलो भी ये मार्केट में बिक रही है। तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि इसकी कॉस्ट कोई फिक्स है। लेकिन जब आप काली हल्दी की खेती करते हैं तो मार्केट में जैसे कि सप्लाई कम है तो आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। और जब आप खुद प्रोसेस करके इसको मार्केट में बेचेंगे जैविक तरीके से तो आप इससे अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं।
तो ओवरऑल देश के किसान भाइयों के लिए काली फसल, काली हल्दी की फसल करना काफ़ी लाभदायक है। वह इसके अलावा जो आम लोग हैं अगर काली हल्दी का सेवन करते हैं तो इससे भी वो लाभ उठा सकते हैं। ये तो बात हुई सेवन की। अब बात करते हैं कि इसका अन्य आ, क्या फायदा है और किस आ, काम में इसको लाया जा सकता है। ये कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स के लिए यूज़ होती है, जैसे कि नॉर्मल हल्दी भी जो होती है, पीली हल्दी जो होती है, उसको भी हम कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स बनाने में उसका प्रयोग करते हैं। और एसेंस, अब जैसे कि मैंने हल्दी यहाँ पर तोड़ी और मैं अगर इसकी स्मेल करूँ, खुशबू, तो काफ़ी अच्छी इसकी खुशबू है। तो इसका हम एसेंस, जैसे कि आपको पता ही है कि आजकल एसेंस की डिमांड काफ़ी है मार्केट में, और ख़ासकर जब वो मेडिसिनल प्लांट हो तो उसकी डिमांड बढ़ जाती है। तो ये तो सारी काफ़ी सारी चीज़ें मैंने आपको इसके बारे में बताई। अगर आप और भी जानकारी काली हल्दी से रिलेटेड जानना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि इसका बीज आपको कैसे आ, मिलेगा, तो वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमको मेल कर सकते हैं, हमको फेसबुक पे, हमें यूट्यूब पे लिख सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी। और जाते जाते हम आपको दिखा दें कि एक ये ये पौध है, ये हमने यहाँ पे निकाली है। तो इस तरीके से ये गुच्छेदार पूरी है और आप ये देखिए कितना कितनी सारी इसके अंदर ये हल्दी लगी हुई है। और सबसे बढ़िया बात जो है काली हल्दी की, उसको आपको ड्राई नहीं करनी पड़ती, जबकि जो पीली हल्दी होती है उसको आपको धो के, छान के, सुखा के फिर उसको पीसना पड़ता है। लेकिन जब काली हल्दी होती है उसमें ऐसा कुछ भी नहीं करना पड़ता। तो किसान भाई, आशा करते हैं आप भी काली हल्दी की फसल अपने खेतों में करेंगे और अच्छा मुनाफा कमाएंगे और देश के लोगों की सेहत में सेहत को अच्छा करने में अपना योगदान देंगे। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए khabar Kisan Ki यूट्यूब चैनल। हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।